Hello commerce students, welcome back to the channel. Not for profit concerns के ऑनलाइन लेक्चर नंबर उनतीस में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम not for profit concern practice problem number twelve हम स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम स्टार्ट करने पे से स्टार्ट करने से पहले आपको एक एडवाइस है, आप वीडियो पॉज करके income expenditure account, balance sheet के साथ साथ आपको लास्ट ईयर का capital fund capital balance sheet भी ड्रॉ करने का है। दो बैलेंस शीट हमको एज आंसर में प्रिपेयर करना पड़ेगा, एक करंट ईयर की बैलेंस शीट जो एज आंसर हमको प्रिपेयर करना पड़ेगा और एक वर्किंग नोट में ओपनिंग बैलेंस शीट या लास्ट ईयर की बैलेंस शीट क्यों निकालने का है हमको, क्योंकि प्रॉब्लम में कैपिटल फंड नहीं दिया हुआ है। क्या प्रॉब्लम में अगर कैपिटल फंड नहीं दिया हुआ रहता है तो आपको लास्ट ईयर की बैलेंस शीट प्रिपेयर करनी पड़ेगी। इस वीडियो में मैं सिर्फ शॉर्ट में बताऊंगा कि कैपिटल फंड कैसे प्रिपेयर करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक छोड़ दूंगा कि एक्चुअल में लास्ट ईयर की कैपिटल फंड कैसे निकालते हैं क्या नहीं, इसके ऊपर मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया था। अगर आप ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो जो वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वो लिंक एक बार वो वीडियो जाके चेक कीजिए तो आपको एकदम डिटेल में आइडिया मिल जाएगा। ठीक है, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम आज का हम प्रॉब्लम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लास्ट ईयर की बैलेंस शीट आपने ड्रॉ किया हुआ है। एडजस्टमेंट में देखिए आपको क्या बोला है, एक बार मैं प्रॉब्लम पूरा ध्यान से पढ़ लूँगा। Following is the receipt and payments accounts of Dhananjay library Mumbai for the year ending thirty first March two thousand twenty. आपको एक लाइब्रेरी का प्रॉब्लम दिया हुआ है, आपको क्वेश्चन में रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट दिया हुआ है जिसके सहारे आपको एज आंसर इनकम और एक्सपेंडिचर अकाउंट और बैलेंस शीट आपको प्रिपेयर करने का है। ठीक है, क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है, you are required to prepare income and expenditure account and balance sheet as on that date. Adjustment first देखिए क्या बोला है। मैं एक आपको टेक्निक या शॉर्ट ट्रिक इससे पहले भी बताया था कि अगर प्रॉब्लम में कैपिटल फंड नहीं दिया हुआ रहता है तो कैपिटल फंड निकालने के लिए आपको साल के शुरुआत के एसेट्स और लाइबिलिटीज़ का मालूम होना बेहद ज़रूरी होता है और उससे रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन आपको एडजस्टमेंट में दिया जाएगा। अब इस प्रॉब्लम में कैपिटल फंड तो नहीं दिया हुआ है, साल कब खत्म हो रहा है आपका current year thirty first March two thousand twenty, thirty first March two thousand twenty का आपका ईयर खत्म हो रहा है, तो साल शुरू कब हुआ होगा, simple first of April two thousand nineteen. अब आपको क्या ढूंढना है एडजस्टमेंट में कि साल के शुरुआत में आपके पास कौन से कौन से एसेट्स और कौन से कौन से लाइबिलिटीज़ थे। इससे रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन आपको दो जगह मिलेगी, एक एडजस्टमेंट्स में और एक रिसिप्ट्स एंड पेमेंट्स अकाउंट में। ध्यान से देखिए, जल्दबाजी मत कीजिए क्योंकि हर एक इंफॉर्मेशन आपको मालूम होना बेहद ज़रूरी होता है। अब एडजस्टमेंट फर्स्ट में क्या बोला है, the following information is made available to you on thirty first March two thousand nineteen. Thirty first March two thousand nineteen या first of April two thousand nineteen same है, दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो साल के शुरुआत में उस लाइब्रेरी के पास बुक्स थे पचास हज़ार के, फर्नीचर था छः हज़ार पाँच सौ का और मशीनरीज थी थर्टी थाउजेंड की। जो बैलेंस शीट आपने as a working note prepare की है कैपिटल फंड निकालने के लिए, उस बैलेंस शीट के एसेट साइड में सबसे पहले लिख दीजिए बुक्स फिफ्टी थाउजेंड, उसके बाद furniture six thousand five hundred, furniture कितना होगा सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और next machineries thirty thousand, machineries का कितना अमाउंट हो गया थर्टी थाउजेंड। अब प्रॉब्लम में चेक कीजिए रिसिप्ट साइड में बैलेंस बीडी आपको कितना दिया हुआ है पाँच हज़ार। रिसिप्ट साइड की बैलेंस बीडी यानी कि लास्ट ईयर का क्लोजिंग कैश बैलेंस जो आपको लास्ट ईयर के बैलेंस शीट के एसेट में लेना पड़ेगा पाँच हज़ार। ये तो हो गए सारे एसेट्स। अब प्रॉब्लम में ध्यान से देखिए, एडजस्टमेंट फर्स्ट में तो हमको सिर्फ तीन एसेट्स दिया हुआ है, लाइबिलिटीज़ एक भी नहीं है, और जो एडजस्टमेंट क्रमांक टू से लेके एडजस्टमेंट क्रमांक सेवन तक ये जो सारे एडजस्टमेंट है उस एडजस्टमेंट्स में हमको एक भी information related to assets purchase के बारे में हमको कुछ भी नहीं बोला है। नेक्स्ट चेक कीजिए पेमेंट साइड में कि ड्यूरिंग the year आपने लास्ट ईयर के कौन से कौन से एक्सपेंसेस पेड किया है। ड्यूरिंग the year में आपने लास्ट ईयर के कौन से कौन से एक्सपेंसेस पेड किया हुआ है, तो वहाँ पे आपको क्या बोला है पेमेंट साइड में कि आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस एटीन नाइनटीन का फाइव हंड्रेड, मतलब आपने करंट ईयर में लास्ट ईयर के एक्सपेंसेस पेड कर दिए, बराबर। अब ध्यान से सोचिए, जो एक्सपेंसेस आपने करंट ईयर में पेड किए वो रिलेटेड टू कौन से थे, लास्ट ईयर। तो उस ईयर में वो एक्सपेंसेस पेड नहीं हुए, इसलिए आपने वो एक्सपेंसेस इस करंट ईयर में पेड किए। इसका मतलब लास्ट ईयर की जब बैलेंस शीट प्रिपेयर करते होंगे तो उस समय वो एक्सपेंसेस क्या होगा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। तो इसलिए उस पाँच सौ की पोस्टिंग जाएगी लायबिलिटीज साइड में, लास्ट ईयर बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में जो बैलेंस शीट आपने वर्किंग नोट में प्रिपेयर किया उसके एसेट साइड में आपने चार एसेट्स पोस्टिंग किए, कौन से कौन से, books, furniture, machinery and balance C D या कैश इन हैंड किंवा कैश बैलेंस पाँच हज़ार। अब उस बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में ट्रांसफर कर दीजिए आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस फाइव हंड्रेड। जितना भी आपका टोटल आएगा, कैपिटल का फॉर्मूला मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वो भी आप चेक कर सकते हो। कैपिटल का फॉर्मूला क्या है, एसेट्स माइनस लायबिलिटीज। अब एसेट्स में से लायबिलिटीज माइनस कर दो, जितना भी आपका कैपिटल आएगा वो होगा आपका कैपिटल फंड, जिसकी पोस्टिंग आपको करंट ईयर बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में कर देने का है। अगर आपने एक्यूरेट कैपिटल फंड कैलकुलेट कर दिया, वो जो आपने कैपिटल कैलकुलेट किया है उससे लेकर आपका प्रॉब्लम बराबर आता है, राइट आता है, तो उस कैपिटल की जितना भी टोटल आपने कैलकुलेट किया है कैपिटल फंड, उसकी पोस्टिंग या उसका अमाउंट आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखना है। I repeat, आपको उसका अमाउंट वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखना है, ठीक है। ये तो हो गया लास्ट ईयर का कैपिटल फंड से रिलेटेड। अब हम step by step adjustment check करते हैं। एडजस्टमेंट फर्स्ट में तो सिर्फ एसेट से रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। एडजस्टमेंट सेकंड में क्या बोला है, subscription received in advance amounted to rupees five hundred. During the year में हमने कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड किया है, बीस हज़ार। बीस हज़ार जाएगा इनकम में, उसमें से पाँच सौ रुपये क्या होगा लेस, दूसरी पोस्टिंग जाएगी, सॉरी उसमें से पाँच सौ रुपये बराबर लेस होगा क्योंकि वो एडवांस सब्सक्रिप्शन है, उसकी दूसरी पोस्टिंग जाएगी बैलेंस शीट के लायबिलिटीज साइड में as a subscription received in advance. Next आपको बोला है आउटस्टैंडिंग सैलरीज तेरह सौ रुपये, rent nine hundred and fifty rupees. Particular expenses में वो आपको ऐड करने का एक्सपेंडिचर साइड में, दूसरी पोस्टिंग जाएगी बैलेंस शीट के लायबिलिटीज साइड में। Next adjustment, fifty percent of admission fees should be capitalise during the year. आपने एडमिशन फीस रिसीव किया है चार हज़ार पाँच सौ, उसमें से दो हज़ार दो सौ पचास लेस होंगे, उसकी पोस्टिंग जाएगी बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में कैपिटल फंड में add. Next adjustment, furniture to be depreciated ten percent. अब फर्नीचर के एडजस्टमेंट ध्यान से सॉल्व कीजिए। साल के शुरुआत में आपके पास कितना फर्नीचर था, छः हज़ार पाँच सौ। सर हमने तो फर्नीचर कहाँ पे परचेस किया, आपको एडजस्टमेंट के फर्स्ट एडजस्टमेंट में ही बोला है कि हमारे पास साल के शुरुआत में छः हज़ार पाँच सौ का फर्नीचर था, इतना तो क्लियर हो गया। तो वो छः हज़ार पाँच सौ का फर्नीचर जाएगा एसेट साइड में। ड्यूरिंग the year आपने ना कुछ फर्नीचर परचेस किया है ना कुछ सेल किया है, तो छः हज़ार पाँच सौ के ऊपर टेन परसेंट आपको डी ई पी चार्ज करना पड़ेगा, छः सौ पचास की पोस्टिंग जाएगी एक्सपेंडिचर साइड में। नेक्स्ट आपको बोला है the library books were purchased on first of April two thousand nineteen. अब पेमेंट साइड में देखिए, पेमेंट साइड में आपको बुक्स दिया है पाँच हज़ार जो ड्यूरिंग the year में आपने परचेस किया है, और साल के शुरुआत में आपके पास कितने के बुक्स थे, पचास हज़ार। अब वो तो साल के शुरुआत में जो पचास हज़ार के बुक्स थे वो तो हमने ड्यूरिंग the year में इस्तेमाल आ, मतलब साल के शुरुआत से थे तो साल के शुरुआत से वो हमने उसका इस्तेमाल कर लिया। वो जो पाँच हज़ार का परचेस किया है वो हमने कब परचेस किया है, फर्स्ट ऑफ अप्रैल को परचेस किया है। मतलब वो पचास हज़ार का भी हमने साल भर इस्तेमाल कर लिया और जो एक अप्रैल का था वो भी हमने साल भर इस्तेमाल कर लिया। तो इसका मतलब एसेट साइड में सबको सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा बुक्स फिफ्टी थाउजेंड, उसमें से आपको पाँच हज़ार उसमें ऐड करने का है purchase during the year, total हो जाएगा पचपन हज़ार। उस पचपन हज़ार में लेस टेन परसेंट बोल के डी ई पी आपको लेस करने का है, जिसकी पोस्टिंग जाएगी एक्सपेंडिचर साइड में। अब ध्यान से सुनना, एडजस्टमेंट सेवन होने के बाद एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको बताने वाला हूँ, वीडियो स्किप मत कीजिए। Adjustment number seven, the investment were purchased on first of April two thousand nineteen, it's and carry interest twenty percent. अब पेमेंट्स में देखिए कि आपके पास कितने के इन्वेस्टमेंट्स थे, छः हज़ार के, जो आपने एक अप्रैल को परचेस किया था साल के फर्स्ट डे में, ठीक है।
अब उसके ऊपर उस फर्म को या उस लाइब्रेरी को, not for profit organisation को बीस परसेंट इंटरेस्ट मिलने वाला है। छह सौ की पोस्टिंग सबसे पहले जाएगी इन एसेट साइड में। एसेट साइड में छह सौ की पोस्टिंग होने के बाद आपको उसके ऊपर बीस परसेंट ई पी चार्ज करने का है, सॉरी उसके ऊपर इंटरेस्ट चार्ज करने का है। अब आप ओरली कैलकुलेट कर सकते हो, दस टका अगर छह सौ होगा तो बीस टका कितना होगा, बारह सौ। मतलब उस छह हज़ार के ऊपर आपको at the end of year बारह सौ रुपये इंटरेस्ट मिलना चाहिए। कितना रुपये इंटरेस्ट मिलना चाहिए, बारह सौ रुपये। सबसे पहले छह हज़ार की पोस्टिंग एसेट्स में कर दो। अब इनकम साइड में देखो, जो आपको बारह सौ रुपये इंटरेस्ट आना बाकी था उस इन्वेस्टमेंट के ऊपर, उस बारह सौ में से ड्यूरिंग the year में आपने कितने रिसीव किए। लास्ट में देखिए क्या बोला रिसिप्ट साइड में, इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट नौ सौ रुपये। इसका मतलब आपको आने के थे बारह सौ, उसमें से नौ सौ रुपये आपने ऑलरेडी ड्यूरिंग the year में रिसीव कर लिए। सबसे पहले छः हज़ार की पोस्टिंग जाएगी एसेट साइड में, उसके बाद नौ सौ की पोस्टिंग जाएगी इनकम में। अब बारह सौ आने थे, नौ सौ ऑलरेडी आ गए। आउटस्टैंडिंग या अक्रूड इंटरेस्ट कितना है, तीन सौ। तो तीन सौ की पोस्टिंग होगी इनकम साइड में, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट नौ सौ में तीन सौ ऐड, और तीन सौ की दूसरी पोस्टिंग जाएगी बैलेंस शीट के एसेट साइड में, उस इन्वेस्टमेंट में ऐड होगा और आउटर को इन्वेस्टमेंट की टोटल आएगी छः हज़ार तीन सौ। ये तो हो गया एडजस्टमेंट। अब ध्यान से सुनना कि बहुत सारे स्टूडेंट्स बेसिकली इस प्रॉब्लम में क्या करते हैं कि सर हमारे पास इकतीस थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार उन्नीस को बुक्स थे पचास हज़ार, फर्नीचर थे छः हज़ार पाँच सौ, मशीनरी थे थर्टी थाउजेंड। तो ये तो हमारे पास इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को थे, मतलब लास्ट ईयर के एंड में थे। तो सर ड्यूरिंग the year में भी हमने कुछ एसेट्स परचेस किए हैं जैसे कि बुक्स और इन्वेस्टमेंट, तो वो एसेट्स भी हमारे पास साल के शुरुआत में से थे, तो वो एसेट्स कैपिटल फंड निकालते समय लास्ट ईयर बैलेंस शीट के एसेट्स में जाएंगे क्या? तो उसका उसका आंसर होगा नहीं, वो नहीं जाएंगे, क्योंकि वो एसेट्स भले ही आपके पास साल के शुरुआत से थे, लेकिन वो आपने साल के पहले दिन परचेस किए थे, ना कि thirty first March two thousand nineteen को परचेस किया था। ये इन दोनों में का डिफरेंस आपको बेहद जानना बेहद ज़रूरी है। इसीलिए वो आपने परचेस किया था first of April two thousand nineteen को परचेस किया था। जो बुक्स पचास हज़ार, फर्नीचर छः हज़ार पाँच सौ और मशीनरी का तीस हज़ार, वो आपके पास फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार अठारह और उन्नीस में लास्ट में आपके पास उतना उसका स्टॉक बचा था, इसलिए वो लास्ट ईयर का कैपिटल फंड कैलकुलेट करते समय कैलकुलेट किया जाता है या एज अ कंज्यूम या ग्रहित धरा जाता है। लेकिन वो एसेट्स और जो फर्नीचर जो ड्यूरिंग the year में आपने परचेस, सॉरी इन्वेस्टमेंट जो ड्यूरिंग the year में आपने इन्वेस्ट किया था एक अप्रैल में, और बुक्स जो पाँच हज़ार के जो as a during the sorry साल के शुरुआत में आपने लिया था, वो पाँच हज़ार और छः हज़ार लास्ट ईयर का कैपिटल फंड कैलकुलेट करते समय कंज्यूम या कैलकुलेट करते समय उसकी अमाउंट टोटलिंग में नहीं ऐड होगी। ठीक है, प्रॉब्लम बेहद इजी है, बस आपको क्या करने का है, लास्ट ईयर का कैपिटल फंड निकालने का है। कैपिटल फंड कैसे निकालते हैं इससे रिलेटेड एक डीप वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, जिसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। लेकिन अगर आपने वो वीडियो ऑलरेडी देखा है तो ये प्रॉब्लम बिलीव में ये प्रॉब्लम आपको बेहद आसान जाएगा। आपको बस इतना करना है, लास्ट ईयर की कैपिटल फंड निकालनी है, जो भी कैपिटल फंड का कैपिटल आएगा वो आपको उसका आंसर वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको लिख देने का है। ठीक है, तो लास्ट वीडियो में हमने Practice problem number eleven देखा था, जिसका आंसर आप मेरे पीछे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। इस प्रॉब्लम में इनकम की टोटल आएगी two lakh fifty three thousand, उसमें से आप एक्सपेंडिचर माइनस कर दोगे तो सरप्लस आएगा। आंसर किताब में जो आप बुक्स में फोर्टी एट थाउजेंड लिखा है, वहाँ पे थोड़ा प्रिंट मिस्टेक है, आने वाले समय में वो रेक्टिफाई हो जाएगा। और बैलेंस शीट की टोटल आएगी seven lakh sixty one thousand eight hundred. Balance sheet total कितना आएगी, seven lakh sixty one thousand eight hundred. जो प्रॉब्लम आज हमने सीखा है वो प्रॉब्लम बेहद ज़रूरी है, वो प्रॉब्लम आप रिपीट रिपीट कर दीजिए। जो मैंने कल के वीडियो में बोला था कि सबसे इम्पॉर्टेंट टेन प्रॉब्लम्स आपको टिक मार्क करके दूंगा, उसमें से सबसे पहला प्रॉब्लम आता है ये Practice problem number twelve जो आज हमने सॉल्व किया था। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम practice problem number thirteen start करेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सारे स्टूडेंट्स के लिए एक बेहद इन्फॉर्मेटिव न्यूज़ है, एक इन्फॉर्मेशन है, जाके चेक कीजिए। तब तक के लिए देखते रहिए हमारा YouTube channel D A two academy. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, स्टे कनेक्टेड।